जहाँ इज्जत नहीं वहाँ जाना नहीं। जी हाँ, जहाँ हमारी इज्जत नहीं होती वहाँ हम भी नहीं जा सकते। यही बात भम्मू ने भी कही है। उनसे लगातार कमेंट करके लोग एक ही चीज़ पूछ रहे थे कि आप रूबी दीदी की लड़की को देखने के लिए क्यों नहीं गए, क्यों बुआ जी के पास नहीं जा रहे हो, जबकि आप अपनी फ्रेंड शिवी के पास चले गए। तो ये बात जो भम्मू ने आज कही है कहीं ना कहीं हम सबसे रिलेट करती है कि जहां हमें प्यार से बुलाया नहीं जाता या जहां हमारे जाने पर हमारी इज्जत नहीं होती वहां हम नहीं जा पाएंगे। स्पेशली उस जगह पर जहां हमारा कहीं ना कहीं दिल से जुड़ा हुआ नाता था, जिसे हम अपनी बेटी मानते थे, वही बेटी आज हमें फ़ोन करके ये भी नहीं बताने लायक हुई कि हाँ ये फंक्शन है मामा मामी आप आ जाइए। और मैंने पिछले ब्लॉग में भी यही कहा था, कुछ लोग कमेंट करके कह रहे हैं कि आपको क्या पता कि मतलब बुआ जी ने कॉल किया या नहीं किया। तो आज के ब्लॉग में भम्मू ने बताया कि यदि मुझे एक भी फ़ोन आता है ना तो मैं सारे काम छोड़कर तुरंत दौड़कर चली जाती हूँ। झूठे मन से ही सही एक फ़ोन तो कर सकते थे ना, बिना किसी का नाम लिए बिना कुछ कहे भम्मू ने वो सारी चीज़ें बता दी जो उनके मन में थी कि जहाँ पेट में भूख नहीं होती तो वहाँ हम कुछ भी खा लें तो भी हमें खाना वो अच्छा नहीं लगता, उसका टेस्ट नहीं आता। वैसे ही हम उस जगह पर जाएंगे ना तो भी हमारी इज्जत नहीं होगी जहाँ हमें कॉल करके नहीं बुलाया गया। हाँ, नीचे कमेंट सेक्शन में आप जाकर देख सकते हो, कुछ लोगों ने कहा कि मामा मामी को कौन बुलाता है, खुद ही जाना पड़ता है अपनी फैमिली में। लेकिन यदि हमारे यहाँ खुशियाँ आई है, चाहे वो लड़का हुआ हो या लड़की हुई हो, हम अपने रिश्तेदारों को कॉल करते हैं, हमें उनको बताना पड़ता है कि हाँ लक्ष्मी आई है, बेटा हुआ है, आपको बधाई हो, तो फिर वो आगे से हमें फ़ोन करते हैं, वो हमारा हाल चाल पूछते हैं, हमसे मिलने के लिए भी आते हैं। यही होता है। हाँ बुलाते नहीं है पर कॉल तो किया जाता है ना। शिवी लगातार उनसे कांटेक्ट में थी, पिछले चार पाँच दिन से वंदना है वो उनको अपडेट दे रही थी, लेकिन रूबी या उनकी मदर ने एक कॉल तक नहीं किया, तो फिर भम्मू कैसे चली जाए। ठीक है, लखन और नीतू ने अपना फ़र्ज़ पूरा किया, उनको हमेशा माँ माना है, बुआ जी को एक परिवार का हिस्सा माना है, पुनीत उनके पास रहता है, काश उनके साथ काम करता है, तो उस हिसाब से वो चले गए। लेकिन भम्मू जब तक कॉल नहीं करेंगे तो भम्मू कैसे चली जाए। दूसरा, अब रूबी की जो नेम सेरेमनी थी बच्चे की, उसमें भी उसने सभी फैमिली मेम्बर को बुलाया, मामा मामी को नहीं बुलाया। ठीक है, आज तुम्हारी सिचुएशन अलग है, तुम आज सुधर चुके हैं तुम्हारे हालात, लेकिन जिस टाइम पे तुम्हें इनकी ज़रूरत थी तो इन्होंने तुम्हारा पूरा साथ दिया था। बम्मू पाई तो कल भी ऐसे ही थे आज भी ऐसे ही हैं, लेकिन चेंज तो उनमें ही आया है ना, वो इस चीज़ को नहीं देख पा रहे हैं। यदि कोई नाराज़गी है तो वो बैठकर दूर की जा सकती है। चलो बुआ जी कॉल ना करे, रूबी का तो फ़र्ज़ बनता है ना मामा मामी को बुलाने का। क्या क्या नहीं किया उनकी शादी में। मिडिल क्लास फैमिली की लड़की है, उसकी शादी को शानदार बनाने की पूरी कोशिश की थी नीतू, लखन, भम्मू पाई, यहाँ तक कि बुआ जी इतने बीमार हुए थे उनका इलाज करवाना और एक मतलब फैमिली की तरह ट्रीट करना, इतनी ज़्यादा इज्जत देना, उसके बावजूद भी आप लोग उन लोगों के साथ ऐसा कर रहे हो जो तुम्हें हमेशा इस सिचुएशन में लाने के लिए आगे रहे हैं।
दूसरा, आज उनको कोई जान रहा है तो वो सिर्फ इनकी वजह से जान रहे हैं, इनको कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हारी, तुम्हें इनकी ज़रूरत थी, लेकिन फिर भी ये लोग ऐसे कर रहे हैं तो वो इनकी मर्जी है। देखो इनका फैमिली मैटर है, लेकिन बम्मू भाई को एक कॉल भी करते ना झूठे मन से ही, बम्मू ने ये कहा भी है यदि मुझे झूठे मन से एक भी फ़ोन आता ना तो भी मैं अपने घर के दस काम छोड़ के चली जाती हूँ। और ये हमने देखा भी है, बम्मू हर जगह जा सकती है तो वहाँ क्या बुआ जी के पास नहीं जाते, वो सबसे पहले वहाँ खड़ी मिलती, लेकिन उन्होंने ही नहीं बुलाया। वो अब इस चीज़ को लेकर बिल्कुल इग्नोर कर रहे हैं। आपको क्या कहना है कमेंट में ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देना।